Hello friends, it's Abhay Rampal from Excel Settle Aabroad. आज की वीडियो डेडिकेटेड है फॉर canada study visa. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैनेडियन वीज़ा ऑफिसर आपकी फाइल से या आपकी प्रोफाइल से क्या डिमांड कर रहे हैं या उनका माइंडसेट किस तरह का है अगर वो आपको वीज़ा देना चाहते हैं। First of all you have to understand, कहीं ना कहीं uh, आप canada में जौन सा मर्जी कॉलेज सेलेक्ट कर लीजिए, जौन सी मर्जी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लीजिए, उस चीज़ का इतना ज़्यादा इम्पैक्ट आपके वीज़ा पे या वीज़ा ऑफिसर के माइंड पे नहीं आता। That's why they have made SDS as well as non SDS category. So आप इसको ऑस्ट्रेलिया या यूके से कंपेयर मत कीजिए। आप ये ना सोचिए कि किसी SDS कॉलेज में या किसी DLI कॉलेज के में मुझे ऑफर लेटर मिल गई है या वहाँ से मेरी LOA आ गई है तो मेरा वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं हो सकता। So college is just the part of the process. अच्छे कॉलेज से ऑफर लेटर मिलने से आपका वीज़ा गारंटी नहीं होता। कुछ स्टेप्स हैं, कुछ प्रोसीजर्स हैं जो आपको कंप्लीट और फुलफिल करने पड़ते हैं अगर आप अपना canada का स्टडी वीज़ा लेना चाहते हैं। canada ने हमेशा से अपनी स्ट्रीमलाइन वीज़ा प्रोसेस फॉलो की है। एज ऑफ नाउ आज की डेट में SDS कैटेगरी है, that is student direct stream. 2016 से पहले that was SPS program, that was student partnership program. So Canada इन चीज़ों को क्यों इंप्लीमेंट करता है, उन्होंने एक स्ट्रीमलाइन प्रोसेस क्यों बनाया हुआ है? Because they want genuine as well as उनको वही कैंडिडेट्स चाहिए जो canada जाके अपनी डिग्री या अपना डिप्लोमा पूरा करें एंड आफ्टर दैट वो कैनेडियन लाइफ का पार्ट बन पाएँ। सो, इस वीडियो में मैं कुछ पॉइंट्स डिस्कस करूंगा जो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है for your Canadian study visa. ये वीडियो सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए हैं जिनके आइल्स में ओवरऑल सिक्स हैं विद नो लेस देन 5.5, जो से अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा के लिए जा रहे हैं या मास्टर्स वाले स्टूडेंट जिनके ओवरऑल 6.5 हैं with no less than 6 for masters diploma और एनी मास्टर्स प्रोग्राम। अगर कोई भी स्टूडेंट अपना canada का स्टडी वीज़ा अप्लाई करना चाहता है, I would only recommend him to apply in SDS category, that is student direct stream category. अगर आप एक अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा के लिए canada जाके स्टडी करना चाहते हैं तो आपके overall six with no less than six होने चाहिए, आपकी एक साल की ट्यूशन फीस पे होनी चाहिए एंड फाइनली आपका जीआईसी अकाउंट वहाँ पे ओपन होना चाहिए जिसमें ऑलमोस्ट 10,200 कैनेडियन डॉलर्स हों। ये बात होगी अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा या अंडर ग्रेजुएट डिग्री की। अब मेजॉरिटी जौन से बच्चे मास्टर्स का कोर्स लेके जाते हैं एंड या मास्टर्स डिप्लोमा में जाते हैं with overall six bands with no less than six, उनका रिफ्यूज़ल रेट काफ़ी हाई होता है। EXCEL SETTLE AABROAD रिकमेंड के आप अगर मास्टर्स का कोर्स लेके जा रहे हैं canada में तो आपके ओवरऑल 6.5 होने चाहिए विद नो लेस देन 6। अब उसकी कुछ एडवांटेजेस हैं। ओवरऑल 6 के साथ आपको canada में कभी भी डिप्लोमा या डिग्री नहीं मिलेगी। आपको ओवरऑल 6 बैंड्स के साथ canada में सिर्फ ग्रेजुएट सर्टिफिकेट मिलेगा, जिसके वीज़ा चांसेस नेचुरली काफ़ी कम हैं। अगर आप canada में डिप्लोमा या डिग्री लेना चाहते हैं, आपके ओवरऑल 6.5 बैंड्स होने चाहिए with no less than 6। Master students की आज की डेट में रिफ्यूज़ल ज़्यादा है, overall 6 with no less than 6 के स्टूडेंट्स की भी रिफ्यूज़ल आ रही है। So I would recommend Canadian embassy भी सिर्फ वही केस, उन्हीं केसेस को वीज़ा देगी मास्टर्स कोर्स में जिनके ओवरऑल 6.5 हैं विद नो लेस देन 6, और आपको किसी डिप्लोमा में, किसी ग्रेजुएट डिप्लोमा में या एक मास्टर्स डिग्री में एनरोलमेंट चाहिए। The next point is your deferment of intake. As we all know, September intake is almost finished in Canada. So अभी भी कई स्टूडेंट्स एडमिट होते हैं, जिद होती है उनकी कि हमने जाना है तो SEPTEMBER INTAKE में ही जाना है and we will not defer over intake. At the result क्या होता है, एजेंट फटाफट ऑफर लेटर मंगवा लेता है किसी भी प्राइवेट कॉलेज की, स्टूडेंट को कहता है कि आप फीस पे कीजिए, स्टूडेंट को एल ओ ए मिलती है, उसकी फाइल एम्बेसी में जाती है। At the end of the day visa officer को लगता है ये कोर्स स्टार्ट होने से पहले पहुंच ही नहीं पाएगा, और एक अच्छी भली profile overall 6 with no less than 6 या ओवरऑल 7 के साथ भी स्टूडेंट्स रिफ्यूज़ल करवा के बैठ जाता है। सो आई वुड रिकमेंड कि आप कम से कम 146 डेज़ का टाइम अपने दिमाग में बिठा के चलिए। अगर आपकी फ़ाइल एम्बेसी में लॉन्च है तो आप कम से कम 100 प्लस डेज़ का ही एस्टिमेट लगा के चलिए कि आपका वीज़ा आएगा। अगर इस दौरान आपका कोर्स स्टार्ट हो जाता है तो कहीं ना कहीं वीज़ा ऑफिसर को लगता है he will not be able to reach Canada और something like that. Again Canadian visa officers को रिफ्यूज़ल्स का कोई रीज़न चाहिए and that is the most common reason. So अगर आपको लगता है कि आप अपनी स्टार्ट ऑफ क्लास से पहले नहीं पहुंच पाएंगे, आप अपना इंटेक डेफर कीजिए। अगर आपको लगता है कि SEPTEMBER से I will not be able to reach in SEPTEMBER या SEPTEMBER INTAKE में इन टाइम नहीं पहुंच पाऊंगा, you can apply for January intake. I will recommend के कोई भी स्टूडेंट जिनको लगता है कि उनका इंटेक मिस हो सकता है, आप जनवरी इंटेक के लिए डेफर कर लीजिए। द फाइनल एस्पेक्ट या जो कैनेडियन स्टडी वीज़ा का शुरू से सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहा है, that is your SOP. I will recommend के स्टूडेंट एक प्रोफेशनल एसओपी लिखे। एसओपी में स्टूडेंट की बेसिक चीज़ें क्लियर होनी चाहिए कि उसने इंडिया में क्या किया है, canada जाके क्या करना चाहता है, and the most important thing, मैं स्टूडेंट्स को रिकमेंड करूंगा कि आप ये चीज़ रिवाइंड करके सुनिए कि आपकी कोर्स रेलेवेंसी बननी चाहिए और आपके कोर्स का canada में या इंडिया वापस आके कोई ना कोई फ्यूचर होना चाहिए, तभी आपको वीज़ा मिलेगा। आ, हम काफ़ी शॉक्ड हो जाते हैं कि एक बिज़नेस के बच्चे को आईटी का कोर्स दे दिया जाता है, एक आईटी के स्टूडेंट को बिज़नेस का कोर्स दे दिया जाता है। आप ऐसी मिस्टेक्स या मैं कहूँगा आप ऐसे ब्लंडर्स अपनी प्रोफाइल में मत कीजिए। अपने एजेंट से पूछिए कि मेरा कोर्स मेरे जो मैंने इंडिया में कर रखा है वो canada में आ, कितना रेलेवेंट है, या ये जो मैंने मॉड्यूल्स इंडिया में पढ़े हैं ये आ, जो मैं canada जाके स्टडी करने वाला हूँ उस स्टडीज़ से कितना रेलेवेंट है। सो अगेन मैं कह रहा हूँ आपकी स्टडीज़ की रेलेवेंसी बननी चाहिए, आपका कोर्स रेलेवेंट होना चाहिए, ये आपकी एसओपी में मेंशन होना चाहिए। एंड आफ्टर दैट आप एसओपी में अपने फाइनेंशियल डिटेल्स बताइए करेक्टली, आप अपने पेरेंट्स का इनकम सोर्स बताइए and why do you want to study in Canada को आप इस क्वेश्चन को भी फोकस में लेके देखिए, क्योंकि आजकल वीज़ा ऑफिसर ये क्वेश्चंस भी चेक कर रहे हैं। सो अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके वीज़ा चांसेस काफ़ी हाई रहेंगे। सो, एक और पॉइंट है जो मैं स्पेसिफिकली क्लेरिफाई करना चाहता हूँ कि कई स्टूडेंट्स होते हैं उनका एक ही रीजन में काफ़ी रिफ्यूज़ल होता है। स्पेशली अगर मैं Punjab के स्टूडेंट्स की बात करूं, कई स्टूडेंट्स का even three to four time Ontario region या जीटीआर ग्रेटर टोरंटो रीजन में काफ़ी हाई रिफ्यूज़ल होता है। सो, अगर किसी भी स्टूडेंट का वीज़ा रिफ्यूज्ड है और वो अपनी प्रोविंस चेंज करता है या उस प्रोविंस में जाता है जहाँ पे पॉपुलेशन कम है, फॉर एग्जांपल अल्बर्टा जाता है, नोवा स्कॉशिया जाता है, तो उसके वीज़ा चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। एंड इन रीजन्स की यूनिवर्सिटीज़ काफ़ी हाई स्कॉलरशिप भी ऑफर करती है। अगेन मेरी रिकमेंडेशन है कि अगर आपका ओंटारियो रीजन से एक या दो बारी रिफ्यूज़ है, सो आप प्लीज़ उस रीजन को या उस प्रोविंस को छोड़ के किसी और प्रोविंस में अप्लाई कीजिए, आपके वीज़ा चांसेस काफ़ी अच्छे रहेंगे। September as well as January intake is open in Canada. अगर आप अपनी फाइल EXCEL SETTLE AABROAD के थ्रू लगवाना चाहते हैं, किसी भी कैनेडियन कॉलेज एंड किसी भी कैनेडियन यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप स्क्रीन के नीचे दिए गए नंबर्स पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या अपनी nearest Excel settle Aabroad branch visit कर सकते हैं।